बाल्टी मोर ब्रेज से टकडा गया जहाज देखते ही देखते नदी में समा गया पुल बह गई कार ही और लोग वीडियो हो रहा सोशल मीडिया पर वाइडर जिहां अमेरिका के बाल्टी मोर में कंटेनर लदा पानी का एक बड़ा जहाज फ्रांसिस स्कॉर्ट के ब्रेज से टकडा गया टककर के बाद पुल का एक बड़ा हिस्सा तूट कर पानी में समा गया इस्था ने मीडिया रिपोर्टों में कहा गया है कि दुर घटना के वक्त कई गारियां और लोग पुल पर मौजूद थे कई कारों और लोगों को पानी में देखा गया रॉटर्स ने बत बाल्टी मोर फायर डिपार्टमेंट के कम्मिनिकेशन डारेक्टर केविन कार्ट राइट ने रॉइटर से बताया हमें देर रात लगभग देर बचे एमर्जनसी सर्विस 911 पर कई कॉल साइन के एक जहास बाल्टी मोर में की ब्रिज से टकरा गया है जिससे पुल धैगया धहने का संग्यान लिया और आश्वासन दिया की आपातकालिन सेवाए घटना इस हल पर काम कर रही हैं फ्रांसिस स्कॉट के ब्रेच वाशिंग्टन मेट्रोपॉलिटन रीजन में एक महत्वपून ट्रांस्पोर्टेशन लिंक है क्योंकि ये वाशिंग्टन डीसी के जॉ जोर्ज टाउन को आर्लिंग्टन वर्जीनिया के रॉस्लिंग से जोड़ता है बता दे दुर घटना का ये वीडियो ये ब्रेच फ्रांसिस स्कॉट को समर्पित है जिन्होंने अमेरिका का रास्ट्रगान लिखा है कार्गो शिप के लंबाई 948 फीट बताए जारी है बता दे टक्कर के बहार इस जहाज में आग लग गई और फ्रांसिस स्कॉट के ब्रेच का एक हिस्सा देखते ही देखते नदी में समा गया इस ब्रेच की लंबाई 3 किलोमीटर बताई जारी है दाली नाम के इस जहाज पर सिंगापूर का ध्वच लगा था जहाज ग्रेस ओशिन प्राइविट लिमिटेड कामपनी की बताई जारी है जिसका मैनेजमिन सिनरजी मरीन क्रूप के पास था ये जहाज श्रीलंका जा रहा था हाला कि अब तक ये इस पस्ट नहीं है कि हार्से के वक्त पुल पर कितने लोग और वहन मौजूद थे मैरिलैंड ट्रांस्पोर्टेशन ऑथरिटी के मुताबिक ब्रिज पर हार्से के बाद सभी लें बंद कर ट्राइटर्स के मुताबिक ग्रेस ओशन प्राइवेट लिमिटेड ने बताया कि जहाज पर मौजू चालग दल के सभी सदस्य सुरक्षित हैं और किसी को भी चोट नहीं आई है जहाज पुल से कैसे टकरा गई इस बारे में अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है पटासको नदी में इस समय तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहता है ऐसे में हाथसे के बाद नदी में गिरे लोगों की जानको गमफीर खत्रा है क्योंकि तापमान कम होने की वज़ा से लोग हाइपो थर्मिया के शिकार हो सकते हैं Bureau Report, Super News 24